भारत बुला रहा है, रक्त रक्त को आवाद दे रहा है, उठो, हमारे पास अब गमाने के लिए समय नहीं है उन्होंने आजादी के लिए आजादी इन फोच को मजबूत किया उन्होंने पुरे देश से हर जाती, पंद, हर खेत्र के लोगों को देश का सहिनिक बनाया उस दौर में जब दुनिया महिलाओं के सामान्य अधिकारों पर ही चर्चा कर रही थी नेता जी ने रानी जासी रेजिमेंट बना कर महिलाओं को अपने साथ जोड़ा उन्होंने फोच के साइनिकों को आदुनिक युद्ध के लिए ट्रेनिंग दी उन्हें देश के लिए जीने का जजबा दिया देश के लिए मरने का मकसद दिया नेता जी ने कहा था भारोत डाग छे भारोत डाग छे रोक्तो डाग दिये छे रोक्तो के उठो दांडाओ आमोदेर नोष्टो करार मतो सोमय नोए हर्थात भारत गुला रहा है रक्त रक्त को आवाद दे रहा है उठो हमारे पास अब गमाने के लिए समय नहीं है साथियों ऐसी होसले से भरी हुंकार सिर्फ अब सिर्फ नेताजी ही दे सकते थे और आखिर उन्होंने दिखा भी दिया कि जिस सत्ता का सुरज कभी अस्त नहीं होता भारत के वीर सपूत रणभूमी में उससे भी परास कर सकते हैं उन्होंने संकल पलिया था भारत की जमीन पर आज़ाद भारत की आज़ाद सरकार की नीव रखे इए नेता जी ने अपना ये बादा भी पूरा करके दिखाया उन्होंने अन्दमान में अपने सैनिकों के साथ आकर तिरंगा फैराया जिस जगह अंग्रेच देश के स्वदंत्रता सेनानियों को यातनाय देते थे काला पानी की सदा देते थे उस जगह जाकर उन्होंने सेनानियों को अपनी स्तरधांज ली दी थी वो सरकार अखन भारत की पहली आजाद सरकार थी नेता जी अखन भारत की आजाद ही इन सरकार के पहले मुख्या थे और यह मेरा सभाग्य है कि आजादी की उस पहली जलक को सुरक्षित रखने के लिए दोजार अठाना में हमने अंडावान के उस दीप का नाम नेता जी सुभाज चंद्र बोथ दीप रखा देश की भावना को समचते हुए नेता जी से जुड़ी फाइले भी हमारी सरकार ने सार्वजने की यह हमारी ही सरकार का सौभाग्य रहा जो 26 जनवरी की परेड के दोरान आयने वेटन्स परेड में शामील हुए थे आज यहाँ इस कारकम में आजाद हिंद फोज में रहे देश के वीर बेटे और बेटी भी उपस्तित है मैं आपको फिर से प्रणाम करता हूँ